तो आज हम इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं जियो का पोस्टपेड प्लान कैसे चेंज करते हैं। चाहे हमें डाउनग्रेड करना हो या फिर अपग्रेड करना हो, प्लान बढ़ाना हो, ज़्यादा बेनिफिट आपको चाहिए, डेटा ज़्यादा चाहिए या फिर प्लान कम करना हो, फैमिली प्लान से इंडिविजुअल प्लान के ऊपर आना है, ए टू जेड कुछ भी हो, plan change kaise करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो है माई जियो ऐप डाउनलोड कर लेना है और अपने उसी मोबाइल नंबर से आपको लॉगिन कर लेना है जो पोस्टपेड मोबाइल नंबर है। ऐप को ओपन करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नजर आएगा मोबाइल का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर नजर आ जाएगा। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको आपका प्लान दिखेगा और कौन सा प्लान है ये भी यहाँ पर शो करेगा। फैमिली प्लान है ये, फैमिली प्लान ओनर। इसके अंदर हम अपने फैमिली मेंबर भी ऐड कर सकते हैं। ये हमारा पुराना प्लान है, अभी थोड़ा सा महंगा हो चुका है, तो इसे हमें इंडिविजुअल प्लान के ऊपर करना है, हमें फैमिली एड ऑन नहीं करना है। तो चलिए चेंज करते हैं कैसे करना होता है। प्लान नजर आएगा आपको, यहाँ पर प्लान डिटेल्स के ऊपर आप क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर दिखेगा ऊपर की साइड में एंड यहाँ पर आपका जो भी प्लान है वो नजर आएगा, क्या बेनिफिट्स हैं वो भी नजर आएंगे, डेटा कितना है, एसएमएस कितना है, अनलिमिटेड कॉल वगैरह सारा कुछ ए टू जेड नजर आएगा। यहीं पर आपको एक ऑप्शन नजर आएगा चेंज प्लान, ठीक है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ये बता रहे हैं कि फैमिली प्लान है और आपके जो भी मेंबर हैं अगर आप plan change करते हैं तो वो ओनली कॉलिंग के ऊपर हो जाएंगे, इनकमिंग कॉल उनके ऊपर रिसीव होगी, आ, उनको किसी दूसरे फैमिली प्लान के अंदर ऐड करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें बता रहे हैं, तो हाँ ठीक है, कोई बात नहीं है, चेंज प्लान कर देंगे। अब यहाँ पर देखेंगे आपको सारे प्लान नज़र आ जाएंगे, इंडिविजुअल प्लान है, फैमिली प्लान भी आ रहे हैं। आपको जिस पे भी जाना है, जो भी आपको प्लान सेलेक्ट करना है, चाहे डाउनग्रेड करना हो या फिर अपग्रेड करना हो, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो हमें तो डाउनग्रेड करना है, हमें इंडिविजुअल प्लान चाहिए जो कि सबसे सस्ता वाला है, तीन सौ उनचास रुपये का है। आजकल फाइव जी चल रहा है तो अनलिमिटेड फाइव जी मिल ही जाता है। तो डेटा इसके अंदर तीस जी बी मिलेगा वन बिलिंग साइकिल में, तो फोर जी के लिए इनफ है। बाकी हम तो अभी फिलहाल फाइव जी यूज़ कर रहे हैं, तो यही प्लान हमें चाहिए। बाई now करेंगे, जैसे ही बाई now करेंगे यहाँ पर पॉपअप आएगा कि आप plan change कर रहे हैं, ये वाला प्लान आपका हो जाएगा। और ये बता रहे हैं कोई प्रीवियस सिक्योरिटी डिपॉजिट वगैरह होगा तो वो आपके बिल में जो है एडजस्ट कर दिया जाएगा और ये प्लान जो है चौबीस घंटे के अंदर अंदर रिफ्लेक्ट हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा। ये सारी चीज़ें बताई जा रही हैं, कोई बात नहीं, प्रोसीड करेंगे। पेमेंट सक्सेसफुल, यहाँ पर जियो नंबर नजर आ जाएगा एंड वहीं जस्ट नीचे लिखा हुआ है your transaction has been successfully proceed and plan benefit will be reflect in your account shortly. थोड़ा सा वेट करना है, देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर डन कर देंगे। अब यहाँ पर हमें थोड़ा सा रिफ्रेश करना है, पाँच से दस मिनट हो चुके हैं, अभी हमने इसको रिफ्रेश वगैरह किया बट यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, तो थोड़ा सा वेट और करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर रिफ्लेक्ट करता है अगेन दोबारा हम आते हैं।
A few inches later.
आज नेक्स्ट डे है, अगला दिन है, चौबीस घंटे के बाद यहाँ पर प्लान रिफ्लेक्ट हुआ है। जाएंगे प्लान डिटेल्स के अंदर, यहाँ पर देख सकते हैं three forty nine prime five G data limited है, डेटा तेरह जी बी मिला हुआ है हमें, क्योंकि बिल साइकिल जो है वो थोड़ा सा पास में आ चुका है, इसलिए यहाँ पर कैलकुलेट करके इतना ही दिया गया है। एंड ये हंड्रेड एस एम एस मिले हुए हैं जो कि पर डे के हिसाब से मिले हुए हैं, यहाँ पर वॉइस अनलिमिटेड है यहाँ। तो अभी फाइनली हमारा प्लान जो है वो अपडेट हो चुका है सक्सेसफुली। इसी तरीके से आपको सेम तरीके से स्टेप्स फॉलो करके प्लान को चेंज करना है। और इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प हुई है तो इस वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को लेना सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के साथ, तब तक बी सेवन बी हेल्थी।